अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूले आज हम बात करेंगे रियल इस्टेट प्राइस क्रेश इन 2020 लास्ट तीन चार हफतों से सोशल मीडिया पर मेसेज़ गूम रहे हैं रियल इस्टेट प्राइस द्रॉक बाइ 20 परसेंट रियल इस्टेट प्राइस रॉक भॉप बै कि अपन भून रहे हो तो आप शायद वो कि अगर आपको लगता है कि तीस तका चालिस तका का भाव गेर जाने से आप वह फलैट या वह Memphis या कमर्शिल प्रिमाइस खरीद पाओगे तो आप एक बहुत बड़ी गलत फैमिल जिस दिन रियल इस्टेट 30-40 परसंट गिर गया उस दिन इंडियन उकिनामी कोलाप्स हो जाएगा यू विल बी ओनली एबल टू फाइट फॉर यूर सर्वाइबल यू विल नाट बी एबल टू आप खुच सोचिए आपके पास घर या ओफिस है एक करोड का क्या आप चाते हो यह घर या ओफिस का एक करोड का प्राइस सीधा 60 लाग हो जावे कल imagine the kind of stress that you will go through do you think उस टाइम पे आपका प्राइटी रियल इस्टेट होने वाला है नहीं your priority would be survival just look around you what is happening your daily necessities सबके भाव बढ़े हुए petrol भाव बढ़ चुके है construction material भाव बढ़ चुके लेबर या तो है नहीं अगर अवेलबल है तो तीन गोना चार गोना भाव पर अवेलबल है यह सबके बावजूद आपको लगता है प्राइस गिर जाएगा हां मार्केट में कुछ डील्स अवेलबल हैं इंवेस्टर्स की डील्स अवेलबल होंगी जिनको cash flow is their priority real estate में शायद वो लॉस कर लेवे एक पर्टिकुलर यूनिट में वो लॉस कर लेवे प्राइटी क्योंकि उनकी प्राइटी कैश फ्लो उनका बिजनेस रन करना यह उनकी प्राइटी होगी बट दाट दसन्मीं दाट रिल इस्टर्स प्राइज अव फॉनन बाई 20 30 परसंट यह जरूर होगा आज आपको डेवलबलपर बेस्ट डील दे देल आगा है विद दिस दिस इस आ राइट तैम तो इंवेस्ट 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 नहीं कर पाए इन द मन्त अफ एप्रेल और में 2020 आज वो लोग पस्तार है क्योंकि वो लोग भी यह सोच रहे थे कि यहां से मार्केट और तीस टका चारीस टका निचे जाने झाट गले कर दिस आपका छूटो नची सी का इंवेस्ट आने तो इन वेस्टीज इन डार यह सोच ऑ्रियंестно to the society now if you are working in any of this sector do you wish to see this sector to collapse if not then how can you wish real estate to drop the prices or real estate should see a correction of 20 30 percent if the prices drop by 40 percent the entire financial sector will get impacted because 60% of their portfolio is of infrastructure and real estate and if the financial sector get affected by 60% the Indian economy will collapse so if you are still dreaming of real estate prices to get corrected by 40% you have to dream longer because that's not going to happen so when do you think is the right time to buy real estate the right time to buy real estate is today best deal available in the market best price available in the market if you are looking to buy real estate the time is today thank you for watching this video if you are in the channel please don't forget to subscribe to my channel if you are in the